मेगा एम्पायर HindujaGroup का रेवेन्यू अट्ठावन हजार करोड़, चौदह साल की उम्र में शुरू की कंपनी आज अड़तीस देशों में बिजनेस। पाँच हजार साल पहले सिंध में एक सभ्यता की शुरुआत हुई। नाम पड़ा सिंधु घाटी सभ्यता। 1914 में उसी धरती से मुंबई आए एक शख्स ने कंपनी शुरू की और नाम रखा HindujaGroup. आज इस कंपनी का रेवेन्यू अट्ठावन हजार करोड़ रुपए है। दुनिया के 38 देशों में इसका बिजनेस है। 100 से ज्यादा देशों में इसके प्रोडक्ट की सप्लाई होती है। हाल ही में कंपनी ने ऐलान किया कि वो नाइजीरिया की ऑटो इंडस्ट्री में निवेश करने जा रही है। इसके लिए नई दिल्ली में जी बीस समिट के लिए आए नाइजीरिया के राष्ट्रपति से बातचीत भी चल रही है। आज मेगा एम्पायर में जानिए HindujaGroup के बनने की कहानी। परमानंद दीपचंद हिंदुजा का जन्म 1901 में सिंध, वर्तमान में पाकिस्तान का सिंध प्रांत में हुआ था। तेरह साल की उम्र में यानी 1914 में परमानंद काम की तलाश में मुंबई आ गए। तब सिंध भारत का ही हिस्सा था। मुंबई में वो ट्रेडर का काम करने लगे। जल्द ही उन्होंने इस सेक्टर की बारीकियां सीख ली। अब उनका इरादा खुद का बिजनेस करने का था। परमानंद भांप गए थे कि मिडिल ईस्ट के देशों में व्यापार के बड़े मौके हैं। मुंबई में उन्होंने 1914 में ही हिंदुजा नाम से अपनी कंपनी शुरू की। पाँच साल बाद 1919 में ईरान का रुख किया। यहाँ उन्होंने अपना पहला इंटरनेशनल ऑफिस खोला। परमानंद ने इस कंपनी के लिए पांच सिद्धांत बनाए। पहला पार्टनरशिप ऑफ ग्रोथ, दूसरा वर्क टू गिव, तीसरा वर्ड इन बॉन्ड, चौथा एडवांस फियरलेसली और पांचवा think global act local. Parmanand Deepchand Hinduja को ही आधुनिक समय में भारत का ईरान से ट्रेड लिंक स्थापित करने का श्रेय दिया जाता है। बिजनेस बढ़ाने के लिए उन्नीस सौ उनासी में पूरा परिवार इंग्लैंड शिफ्ट हो गया। उन्नीस सौ उनासी तक परमानंद का परिवार बड़ा हो चुका था। उनके साथ उनकी पत्नी जमुना और चार बेटे भी इंग्लैंड आ गए। श्रीचंद परमानंद हिंदुजा, गोपीचंद हिंदुजा, प्रकाश हिंदुजा और अशोक उनके चार बेटे हैं। यहाँ आकर कंपनी ने अपने हाथ अलग-अलग सेक्टर्स में आजमाने शुरू किए, जैसे real estate, healthcare, digital technology, media, energy और एडवाइजरी जैसे क्षेत्रों में कंपनी घुसी। यहीं से कंपनी दुनिया भर में ट्रेड करने लगी। HindujaGroup फिलहाल यह दावा करती है कि वह दुनिया की सबसे बड़ी ट्रांसनेशन यानी कई देशों में एक साथ व्यापार करने वाली कंपनियों में से एक है। इसमें Ashok Leyland, Gulf Oil, Hinduja Bank, Hinduja Global Solution Limited, Hinduja Tech Limited, Hinduja Healthcare और एनएक्सटी डिजिटल शामिल है।
अशोक लेलैंड की शुरुआत 1948 में हुई थी। यह कमर्शियल गाड़ियाँ बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक है। यह अब फुली इलेक्ट्रिक कमर्शियल गाड़ियाँ भी बनाने लगी है। भारतीय सेना के सामान की ढुलाई करने में जिन वाहनों का इस्तेमाल किया जाता तो उसमें सबसे ज्यादा अशोक लेलैंड की गाड़ियाँ हैं। इसी साल जुलाई में सेना ने कंपनी के साथ 800 करोड़ रुपए की डील की है। ब्रिटेन में हिंदुजा ब्रदर्स सबसे अमीर कारोबारियों में शामिल। HindujaGroup इंग्लैंड के सबसे अमीर कारोबारियों में से एक है। इंग्लैंड में मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से लेकर चारों भाइयों के पास कई अहम रियल एस्टेट प्रॉपर्टी है। उदाहरण के लिए लंदन में ओल्ड वॉर ऑफिस। इस बिल्डिंग को HindujaGroup ने लग्जरी फाइव स्टार होटल बनाने के लिए लिया है। 2017 में हिंदुजा ब्रदर्स इंग्लैंड के सबसे अमीर लोगों की सूची में टॉप पर थे। फिलहाल चारों भाइयों की बात करें तो श्रीचंद का निधन हो चुका है। गोपीचंद लंदन में रहते हैं, प्रकाशचंद मोनाको में और सबसे छोटे अशोक मुंबई में रहकर भारत में कंपनी का काम देखते हैं। 2014 के एक लेटर ने चार भाइयों के बीच विवाद खड़ा कर दिया। साल 2014 में चारों भाइयों ने एक लेटर साइन किया। इस लेटर में लिखा था कि संपत्ति के बंटवारे में सब कुछ सबका है, इस फिलॉसफी को फॉलो किया जाएगा और चारों भाइयों को एक दूसरे के लिए वसीयत लिखने की बात थी। लेटर में ये भी लिखा था कि अगर कोई संपत्ति सिर्फ एक भाई के नाम पर है तो वह चारों भाइयों की हो जाएगी। फोर्ब्स इंडिया के मुताबिक इस लेटर के साइन होने के मात्र दो साल बाद 2016 में श्रीचंद ने कहा कि कंपनी के कारोबार को आपस में बांट लेना चाहिए और इस लेटर में लिखी बातों को नहीं मानना चाहिए। इस बात को लेकर तब विवाद और बढ़ गया जब श्रीचंद के नाम पर एक स्विस बैंक को बाकी तीनों भाइयों ने अपने अंडर लेने की कोशिश की। तब 2019 में श्रीचंद हिंदुजा ने इंग्लैंड के कोर्ट में केस फाइल कर दिया। श्रीचंद ने दलील थी कि यह लेटर कानूनी रूप से वैध नहीं है। 2022 में इस मामले में इंग्लैंड की कोर्ट ने फैसला सुनाया। फैसले में कहा गया कि चारों भाई अपने संपत्ति विवादों को सुलझाने के लिए एक कॉन्फिडेंशियल अग्रीमेंट के लिए राजी हो गए हैं।